नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज हमारे पास खड़ी हुई है रिनॉल्ट की ट्राइबर, और ट्राइबर का ये मैं R X L base day and night limited edition आपके लिए लेके आया हूँ। ये Second Base Variant के ऊपर जो है कुछ चीज़ें चेंज करके बनाया गया है, और लिमिटेड इसलिए है क्योंकि इसकी सिर्फ 1600 यूनिट जो है वो रिनॉल्ट ने बनाई है, और ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। अगर आप Renault Triber के बेसिक वेरिएंट्स में कुछ देख रहे हो तो ये काफ़ी बढ़िया आपके लिए रहेगा। यहाँ पे एक्सटीरियर इंटीरियर काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं, प्लस यहाँ पे एड ऑन फीचर्स भी जो है वो आपको दिए गए हैं। RXL का अगर आप मैनुअल ट्रांसमिशन लेते हो तो आपको छः Lakh अस्सी हज़ार रुपये उस गाड़ी की ex-showroom कीमत पड़ती है, और इस day and night limited edition की कीमत आपको सात Lakh रुपए ex-showroom पड़ती है। सो सिर्फ बीस हज़ार रुपये ऊपर देके आप काफ़ी सारे फीचर्स और काफ़ी सारे एक्सटीरियर चेंजेस जो है इस वेरिएंट में ले सकते हो, और ये सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट आपके लिए इस टाइम पे रहने वाला है। सो अगर आप लेना चाहते हो तो Gurgaon में अभी मैं डीलर की कॉन्टैक्ट डिटेल्स में डाल दूंगा, स्क्रीन पे नंबर डाल दूंगा मैं भावेश भाई के, तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके रिनॉल्ट की कोई भी गाड़ी जो है वो ले सकते हो। आपको जल्दी से लेनी है क्योंकि सिर्फ सोलह सौ यूनिट है, और आपको पता है जो चीज़ वैल्यू फॉर मनी होती है वो ज़्यादा जल्दी सेल आउट हो जाती है। तो बीस हज़ार रुपये में क्या क्या चीज़ें हैं उन सब के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये गाड़ी देखो, आपको ओवरऑल यहाँ पे ड्यूल टोन का जो है वो इस्तेमाल होता हुआ दिखेगा। गाड़ी की रूफ glossy black जो है वो कर दी गई है और वाइट कलर आपको मिलेगा। सिर्फ यही ऑप्शन आपके पास एक है। उसके अलावा आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे जो आपके ओ आर वी एम्स है, जो डोर हैंडल्स है, या फिर आप देखोगे यहाँ पे इसके जो व्हील कैप्स है, इन सब चीज़ों को भी ब्लैक किया गया है। सो डे एंड नाइट इसलिए बोला जा रहा है कि यहाँ पे आपके पास ब्लैक एलिमेंट काफ़ी सारे लगाए गए हैं। सो एक्सटीरियर चेंजेस में अब गाड़ी बिल्कुल भी ऐसे नहीं लगती कि भाई ये Second Base Variant है। आप देखोगे तो जो नॉर्मल कंपनियां हैं वो सब अपने टॉप मॉडल्स में ड्यूल टोन का इस्तेमाल करती है, और यहाँ पे रिनॉल्ट ने अपने RXL variant में किया है। सो गाड़ी देखने में रोड प्रेजेंस वाइज काफ़ी बढ़िया आपको लगने वाली है। फीचर्स वाइज अगर बात करें तो यहाँ पे जितने बेसिक फीचर्स है वो सारे आपको दिए जाते हैं। लाइक सेंटर लॉकिंग आपकी की के साथ हो जाती है, की में बटन्स आपको लॉक अनलॉक के मिलते हैं। Then अपने पास सामने की तरफ आप देखोगे तो प्रोजेक्टर बेस्ड आपके पास हेडलैम्प आ जाता है जो कि हेलोजन होने वाला है। एंड यहाँ पे भी आप देखोगे ना तो क्रोम का इस्तेमाल किया गया है लाइट के अंदर। अब जो सामने की ग्रिल है ये अगर आप नॉर्मल RXL लेते हो तो वहाँ पे ये रो ब्लैक आती है, बट इसमें day and night limited edition में यहाँ पे आपकी ये भी पियानो ब्लैक जो है वो कर दी गई है। सो सामने से भी गाड़ी काफ़ी बढ़िया आपको दिखने वाली है। उसके अलावा नीचे फॉग लैम्प वगैरह नहीं आते क्योंकि बेसिक वेरिएंट ही है। जब आप साइड पे आओगे तो आपको ओ आर एम की जगह यहाँ पे इंडिकेटर दिखने वाले फोर्टीन इंच के व्हील्स जो है वो गाड़ी में दिए जाते हैं। वन सिक्सटी फाइव एटी का ओवरऑल टायर का सेक्शन है। अब रिनॉल्ट की जो ये ट्राइबर है ये आपको पता ही है कि सबसे सस्ती 7 सीटर है। इवन आपकी सबसे सेफ 7 सीटर गाड़ियों में भी जो है वो इसका नाम आता है, क्योंकि 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग ये गाड़ी अपने साथ लेके आती है एंड मल्टीपल सेफ्टी फीचर्स भी आपको दिए जाते हैं। काफ़ी बड़ा व्हील बेस है गाड़ी का। गाड़ी के अंदर आप स्पेस देखोगे, हमने दो तीन वीडियोस ऑलरेडी किए हैं जिसमें कि स्पेस का अच्छे से डेमोन्स्ट्रेशन जो है वो आपको करके दिखाया है, तो आप वो चेकआउट कर सकते हो। ऊपर मैं डाल दूंगा लिंक पे, बाकी थोड़ा बहुत मैं आपको अब भी बता दूंगा। ग्राउंड क्लियरेंस वाइज भी आप देखोगे तो 182 mm का यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस आता है, तो इंडियन सड़कों पे काफ़ी अच्छे से आप इस गाड़ी को लेके जा सकते हो। जो सबसे बढ़िया चीज़ मुझे लगी ये देखो आप, glossy black कलर के जो डोर हैंडल्स है ये काफ़ी बढ़िया इस कलर के ऊपर स्पेशली लग रहे हैं। एंड गाड़ी मैं बार बार ये कहूँगा कि बेस मॉडल जैसा बिल्कुल भी अब फील नहीं दे रही है। Then इसके बाद आप पीछे की तरफ आओगे तो यहाँ पे भी जो ट्राइबर लिखा गया है इसको भी glossy black कलर में ही कर दिया है। सो ये कुछ चेंजेस आपके एक्सटीरियर हो गए। एंड एक और बड़ा फीचर आपको मिलने वाला है वो है रिवर्स पार्किंग कैमरा, ठीक है, वो आपको मिल जाएगा। Then अपने पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बूट ओपनिंग का फीचर आपके पास आता ही है और तीनों सीटें अप होती है तो आपके पास कुछ इतना स्पेस जो है वो बचता है। अब ट्राइबर में एक चीज़ और बढ़िया है कि प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से गाड़ी काफ़ी अच्छी है। आप इन सीटों को मल्टीपल वेज में जो है वो एडजस्ट कर सकते हो और अपने हिसाब से आप स्पेस जो है वो निकाल सकते हो। मैं कुछ फोटोज डाल दूंगा तो इतने वे में जो है वो आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। बाकी सेफ्टी के हिसाब से अपने पास हेडरेस्ट जो है पीछे वाले वो भी एडजस्टेबल आते हैं, बीच वाली रो के सब जो है वो एडजस्टेबल आते हैं और सीट बेल्ट जो है वो भी अपने पास थ्री पॉइंटर्स ही मेजरली आपको दी जाती है। अब चलिए आपको मिडल रो में कितना स्पेस है वो दिखाते हैं। स्पेस वाइज ना मेरे को सही लगती है गाड़ी ये, इतनी प्राइस पे कोई भी गाड़ी आपको इतना स्पेस नहीं देती जितना कि आपको ट्राइबर में मिलता है। आप देखो सामने वाली सीट जो है वो आ, मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट है एंड यहाँ पे मैं बैठता हूँ तो काफ़ी अच्छा स्पेस जो है यहाँ पे भी मेरे पास आ रहा है। कोई नी रूम में लेग रूम में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। थाई सपोर्ट में अगर आपकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है तो आपको हल्की फुल्की लग सकती है, अदरवाइज उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। इस सीट को मैं और एडजस्ट भी कर सकता हूँ, अगर मेरे को चाहिए पीछे कोई नहीं बैठा हुआ तो ये आगे पीछे भी हो जाएगी। प्लस जो रिक्लाइन एंगल है उसमें भी एडजस्टमेंट के ऑप्शन जो है वो आपके पास आ जाते हैं। ओके, सो अभी तो थोड़ी <laughs> ज़्यादा होगी इस पोजीशन में, बट हाँ आप ये है कि अपने हिसाब से एडजस्ट करके आराम से बैठ सकते हो। काफ़ी बढ़िया स्पेस और काफ़ी प्रैक्टिकल सीटिंग कैपेसिटी जो है वो इस गाड़ी की है। सीटों में आप देखो ना कितने सारे एडजस्टमेंट जो है वो आपको ऑफर करती है कंपनी। अब देखो डोर पे RXL variant में पीछे पावर विंडो के ऑप्शन नहीं आते, बट इस Limited Edition में आपको पावर विंडोज़ के ऑप्शन जो है वो मिलने वाले हैं पीछे। अब आपको लग सकता है कि ये थोड़ा सा आफ्टर मार्केट टाइप जो है वो एक चीज़ लगाई गई है, बट ये है कि कंपनी आपको लगा के देगी, वारंटी वगैरह आपके पास सब रहेगी और क्वालिटी जो है वो इतनी बुरी नहीं है, एकदम अच्छे से फिटिंग है, अच्छे से जो है वो बटन की जो फीडबैक है वो काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है। और रिनॉल्ट की यहाँ पे ब्रांडिंग भी है, सो जेन्युइन एक्सेसरी जो है वो आपको मिलती है। इसके अलावा थर्ड रो के लिए ऊपर आप देखोगे तो यहाँ पे डेडिकेटेड एसी वेंट्स भी दिए गए हैं, तो ऐसा नहीं है कि पीछे वाले बंदे घुटन महसूस करेंगे, मतलब सही है, एसी वेंट्स वगैरह आपके पास सारी चीज़ें आ ही जाती हैं। ओके, और बाकी पीछे कोई भी डोर पे आप देखोगे तो फैब्रिक वगैरह जो है उसका यूज़ नहीं है, हार्ड प्लास्टिक आपको मिलता है और ये अपने थोड़े से ओल्ड स्कूल टाइप के डोर हैंडल्स दिए गए हैं। एंड पीछे वाले जो बंदे हैं उनके लिए जो एसी वेंट्स है वो यहाँ पे पिलर पे दिए गए हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बीच वाली रो के बंदों के लिए कुछ नहीं, उनके लिए भी है और उनको एडजस्ट करने के लिए यानी कि जो फ़ैन की स्पीड है उसके लिए ये नॉब जो है वो मिलता है। हाँ, ये थोड़ा सा जो है वो आप कह सकते हो कि आगे की तरफ है, बट ठीक है, आपको I think कि एक बार आप कर लोगे तो काम आपका चल जाएगा।
ओके जी, स्पेस वाइज काफ़ी अच्छी है। हाइट देखो आप गाड़ी की काफ़ी ऊंची है, तो लंबा बंदा भी आराम से बैठ पाता है। इसी वजह से ट्राइबर जो है वो सेल होती है, क्योंकि इसमें स्पेस काफ़ी बढ़िया आपको मिलता है। इवन आप डोर्स पे देखोगे तो यहाँ पे भी अपने पास काफ़ी स्पेस है बोतल रखने के लिए, जो है प्रैक्टिकल स्पेस गाड़ी में काफ़ी निकाला गया है। अब चलिए मेन फीचर्स की बात करते हैं। अब यहाँ पे देखो अंदर की बात करें तो सामने वाली जो पावर विंडो है उसके बटन आपको यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। ओ आर वी एम्स जो है वो मैनुअली एडजस्ट करने पड़ेंगे। सिर्फ एक ये फीचर ऐसा है जो मुझे लगता है कि भाई ये भी दे देते तो फिर तो एकदम ही वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट ये हो जाता है। स्टेयरिंग आप देखो नॉर्मल स्टेयरिंग है, यहाँ पे कोई भी मीडिया से रिलेटेड जो है वो कंट्रोल्स नहीं है, बट स्टेयरिंग आपका हाइट के हिसाब से जो है वो एडजस्ट हो जाएगा। सीट जो है ड्राइवर साइड वाली वो हाइट के हिसाब से आपकी एडजस्ट नहीं होगी, और सीटें अपनी यहाँ पे फैब्रिक आती है, ठीक है, ड्यूल टोन में आती है, और फैब्रिक में कुशन क्वालिटी जो है वो डिसेंट है, ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है या फिर स्टिफ है, तो नॉर्मल है सीटें, ठीक है। अब एक बार ऑन कर लेते हैं अपन गाड़ी को। ये देखो जी, ये हो गई है ऑन। तो कुछ ऐसी एम आई डी आपको यहाँ पे दी जाती है। आर पी एम मीटर है, इस तरफ अपना आ, फ्यूल कितना है, ऊपर इंजन हीटिंग वाला जो है वो सब चीज़ें दिखती है, एंड यहाँ पे आपकी डिजिटल स्पीड वगैरह जो है वो सब आपकी आ जाती है। अब इसको कंट्रोल करने के लिए ना ये बटन है छोटा सा, ठीक है, इसको प्रेस करके आप ट्रिप वगैरह जो है वो देख पाओगे। सो ये उतनी प्रीमियम नहीं लगती, बट ठीक है, आ, इस प्राइसिंग के हिसाब से ठीक ठाक लगती है एम आई डी। अब जो एक बड़ा फीचर और है वो है यहाँ पे नाइन इंच का एंड्रॉयड आपको यहाँ पे देती है कंपनी, ठीक है। बीस हज़ार रुपये में आप देखो पावर विंडो हो गई, गाड़ी ड्यूल टोन हो गई, आपके डोर हैंडल्स, आपके ओ आर वी एम ये सब पियानो ब्लैक फिनिश में जो है वो भी हो गए, प्लस आपके पास ये नाइन इंच का म्यूजिक सिस्टम जो है ये भी आ गया। और कंपनियां क्या है कि बीस हज़ार में सिर्फ ड्यूल टोन ही देती है, बट ट्राइबर में ये काफ़ी बढ़िया पैकेज जो है वो दिया गया है। कंपनी का कहना है कि ये एक्सेसरीज जो हम दे रहे हैं वो सारी पचपन साठ हज़ार के आसपास है और आपको ये बीस हज़ार रुपये में मिलने वाली है। अब ये नाइन इंच का है, एंड्रॉयड है, एंड्रॉयड आपने देखा ही है, तो उसके रिलेटेड जो है वो सब चीज़ें आपके पास यहाँ पे आएगी। वायरलेस जो है फ़ोन प्रोजेक्शन का ऑप्शन जो है वो आपके पास यहाँ पे आ जाएगा और डिसेंट मुझे लग रहा है, ठीक है। अगर मैं इसकी थीम वगैरह भी देखूं तो भी डिसेंट लग रहा है। एक बार अबाउट में जाके आप आ, कुछ चीज़ें जो है वो और देख सकते हो, जैसे कि कौन सा प्रोसेसर है, कितने गीगा हर्ट्ज़ पे जो है ये काम करेगा वगैरह वगैरह, वो सब आप यहाँ पे देख सकते हो। दो जी बी रैम, बत्तीस जी बी इंटरनल मेमोरी, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है। तो ठीक है यार, कुछ ना होने से तो ये है तो काफ़ी बढ़िया है। लोग जो है अपनी गाड़ियों में जो कंपनी फिटेड आते हैं उनको चेंज कर करके एंड्रॉयड लगा रहे हैं, तो आपको ये मिल ही जाता है। और एंड्रॉयड का अगर इसका प्राइस देखें ना तो मेरे हिसाब से पंद्रह एक हज़ार रुपये के आसपास तो सिर्फ ये ये कॉस्ट आपका करेगा ही। Then अपने पास यहाँ पे कुछ बटन्स है, ट्रैक्शन का है, लॉक अनलॉक का है, और नीचे अपने पास जो है वो एसी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए जाते हैं, ठीक है। फ़ोन यहाँ पे भी रख सकते हो, नीचे भी आपके पास फ़ोन रखने का स्पेस है, एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट है। मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में आप इस गाड़ी को कंसीडर जो है वो कर सकते हैं। ए एम टी जो है वो इनका नॉर्मल ए एम टी आता है अपना फाइव स्पीड का, और फाइव स्पीड का ही आपके पास मैनुअल आता है। देन यहाँ पे देखो दो बड़े बड़े कप होल्डर्स है, यहाँ पे दो छोटे वाले कप होल्डर्स है, तो स्पेस काफ़ी है गाड़ी में।
यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये देखो ग्लोब बॉक्स भी काफ़ी बड़ा है, काफ़ी अच्छा स्पेस यहाँ पे भी है। ओके जी, सो ये था इंटीरियर के बारे में। इंजन आपको पता ही है वन लीटर का natural aspirated three cylinder engine जो है वो गाड़ी में आता है। एकमात्र जो डिमेरिट है वो इस गाड़ी का यही है कि इंजन थोड़ा सा जो है वो आपको एक 7 सीटर के हिसाब से मैं कहूँ तो कम पावर जनरेट करता हुआ दिखेगा। बट वो है कि जिनको नॉर्मल चलानी है गाड़ी, जिनको ऐसे ज़्यादा पावर नहीं चाहिए, फैमिली के तौर पे यूज़ करनी है तो डिसेंट है। इतने प्राइस में भाई क्या ही मिलेगा, इतने प्राइस में आपको वैगनार मिलती है, ठीक है। वैगनार में भी वही वन लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन आता है और आपको यहाँ पे इतने प्राइस में एक 7 सीटर गाड़ी मिल रही है, काफ़ी बढ़िया फीचर्स भी मिल रहे हैं। तो एक प्रैक्टिकल गाड़ी डेफिनेटली रेनॉल्ट की ट्राइबर रहती है। और आप लोग हमारी वीडियोज़ को या फिर Renault Triber को काफ़ी प्यार देते हो, तो I think कि आप प्रैक्टिकल समझते हो इस गाड़ी को, इसी वजह से ही लोग जो है इतना देखते हैं। सो ये थी हमारी वीडियो और ये था limited day and night edition. मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा पैकेज है अगर आप एक Renault Triber लेना चाहते हो तो। बाकी मैं शोरूम की कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डाल ही दी है स्क्रीन पे, एक बार फिर से आपको दिख जाएगी, यहाँ से आप ले सकते हो रेनॉल्ट की कोई भी गाड़ी आपको चाहिए अच्छे प्राइस पे। So thank you so much for watching this video. हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।